मित्रों नमस्कार, भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय श्री राम। मित्रों, आम आदमी पार्टी एक ऐसी पार्टी है, एक ऐसी विचित्र पार्टी है और इस तरह की अजीबो गरीब हरकतें करती है कि वो हमेशा इतिहास रचती है और ऐसे इतिहास रचती है जिनको कि हमेशा इतिहास के काले पन्नों में ही जगह मिलेगी। और मैं आपको दिखाऊं, आपको शायद जानकर हैरानी होगी, लेकिन आज तक कभी शायद ऐसा हुआ नहीं होगा, मगर ऐसा हुआ है कि एक मुख्यमंत्री के घर का सामान जो है वो सड़क पर फेंक दिया गया। मतलब भारत के किसी राज्य के मुख्यमंत्री के पद का भी इससे बड़ा और क्या अपमान होगा। लेकिन ये सारी चीजें जो होती हैं ये अरविंद केजरीवाल और उनके जो घटिया जो दिमाग की सोच है उसकी वजह से होती हैं। तो इस पर बड़ी जबरदस्त राजनीति शुरू हो गई है। एक तरफ अरविंद केजरीवाल की पार्टी है जो ये कह रही है कि आतिशी मरलीना का जो सामान है वो केंद्र सरकार ने, मोदी सरकार ने अमित शाह के इशारे पर और ये सब करके कि भाई इसको फिकवा दिया गया, इतनी नफरत करते हैं अरविंद केजरीवाल से आम बीजेपी के लोग। लेकिन दूसरी तरफ पूरे मामले का सच क्या है, जब सच सुनेंगे तो आपको बड़ी हैरानी होगी कि दरअसल अगर आतिशी मरलीना का जो सामान है, अगर वो मुख्यमंत्री आवास जो शीश महल जिसे कहते हैं, अगर वहां से बाहर फिकवाया गया, वहां से बाहर करा गया, तो उसके लिए कोई और नहीं बल्कि खुद अरविंद केजरीवाल ही जिम्मेदार है। अरविंद केजरीवाल की पत्नी सुनीता केजरीवाल ही इसके लिए जिम्मेदार है। शायद जो सुनीता केजरीवाल के मन में एक चाह है कि ये जो शीश महल है इस पर मेरे अलावा किसी और का कब्जा ना हो, शायद इस ये वो जो चाह है उसी चाह की वजह से इस तरह की घटना सामने आई है। तो मैं जरा इस पूरे पूरे घटनाक्रम पे आपकी निगाह डालूंगा, मगर उससे पहले मैं थोड़ा सा आपको दिखाना चाहता हूं कि तस्वीरें क्या आ रही हैं। ये सब तस्वीरें सोशल मीडिया पर और तमाम अखबारों में घूम रही हैं। तो देखिए ये सारा आतिशी का सामान है जो कि सड़क पर लाद डाल दिया गया था और अभी सारा सारा सामान जो है इसको रिक्शे पर लाद करके ले जाया जा रहा है। ऐसे ही एक घटना यहाँ पर आप देखिए, और भी इस तरह से यहाँ पर भी देखिए एक सामान जो मुख्यमंत्री आवास से जो सामान अपना शिफ्ट कर दिया था आतिशी मरलीना ने, उस सारे सामान को यहाँ पर इस तरह से बाहर निकाला जा रहा है। और देखिए इस तरह से पूरी नौटंकी भी चल रही है, यानी कि एक तरफ देखिए आप तो आतिशी का सारा सामान जिस तरह से ले जाया गया, जिस तरह से उनको जो है धक्के दे करके शीश महल से बाहर निकाल दिया गया, एक तो ये घटना है। और दूसरी तरफ जो आतिशी मरलीना है वो पूरी अपनी ड्रामेबाजी कर रही हैं कि देखिए साहब हम अपने पुराने आवास में हैं और वहाँ पर मुख्यमंत्री क्या कामकाज संभाल रहे हैं, और यहाँ पर देखिए किस तरह से सारे सामान जो लगेज उनका है वो सारा का सारा यहाँ पे रखा हुआ है। तो ये पूरा ड्रामा दिल्ली के अंदर चल रहा है और जो कंपनी और ये जो पूरी पार्टी है ये एक ड्रामे से पैदा हुई है। तो यहाँ पे जब से ये सत्ता में आई है तो आपको दिल्ली में लगातार ड्रामा ही ड्रामा यहाँ मिलेगा। और क्या लिखा है देखिए ना, ये आम आदमी पार्टी का ट्विटर हैंडल है, लिखा हुआ है ये होता है जनता के लिए काम करने का जज्बा। बीजेपी के एलजी दिल्ली की महिला मुख्यमंत्री आतिशी जी का आवाज छीनकर सीएम हाउस से उनका सामान तो बाहर फुका सकते हैं, लेकिन जनता की सेवा और काम करने के जज्बे को नहीं छीन सकते हैं। तो ये पूरा जो ड्रामेबाजी है इसको विस्तार दिया जा रहा है आम आदमी पार्टी के ट्विटर हैंडल से, इस तरह की तस्वीरें सामने आ रही हैं। तो आप जरा देखते हैं कि आखिर इस पूरे मामले की वजह क्या है।
यानी संजय सिंह ने एक बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस की, सौरभ भारद्वाज ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, सारे जो उनके बड़े बड़े नेता हैं वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और लगातार आरोप लगा रहे हैं मोदी सरकार के ऊपर, लगातार आरोप लगा रहे हैं एलजी के ऊपर दिल्ली के, और ये कह रहे हैं कि दरअसल एलजी के आदेश पर ये सारा का सारा सामान जो था मुख्यमंत्री आवास के अंदर जो आतिशी का शिफ्ट किया गया था उसको फिकवा दिया गया सड़क पर। इस तरह के वो लगातार आरोप लगा रहे हैं। लेकिन असलियत क्या है? असलियत जो है वो इस सारी की सारी तस्वीर में छिपी हुई है। अगर आप देखें तो ये देखिए, ये सुनीता केजरीवाल है और जिसको ये चाबी सौंप रही हैं, ये एक जरा इस व्यक्ति को देखिए, ये व्यक्ति कोई अधिकारी जिस ये जिस तरह झुका हुआ है उनके सामने, ऐसे झुका हुआ है, ये साफ लग रहा है कि ये एक आम आदमी पार्टी का कार्यकर्ता है क्या? ये आम आदमी, मतलब इन्होंने जो चाबी थी, यानी कि जो मुख्यमंत्री का आवास, वो शीश महल जिसे कहा गया, दिल्ली के मुख्यमंत्री का आवास जो बिल्कुल साधारण बंगला था, उसको जिस तरह से बिल्कुल शीश महल का रंग रूप दिया गया, जिस तरह उसमें लाखों रुपए के टॉयलेट्स लगवाए गए, जिस तरह उसमें करोड़ों रुपए खर्च किए गए, मार्बल्स लगाए गए, उसमें बड़े बड़े झूमर लगाए गए, करोड़ों रुपए के, अरबों रुपए खर्च कर दिए गए, तो उस पूरे पूरे शीश महल की जो चाबी थी, यानी वो सरकारी एक आवास जो था, उसकी चाबी जो है वो एक आम आदमी पार्टी के किसी कार्यकर्ता को या आम आदमी पार्टी के किसी नेता को सौंप दी गई क्या? सवाल ये उठता है कि किस तरह से आखिर जो एक सरकारी बंगला था, एक नियम होता है, उसकी जो चाबी थी वो जो संबंधित विभाग है, जो पीडब्ल्यूडी है, उसको चाबी सौंपनी चाहिए थी, लेकिन चाबी जो है वो पीडब्ल्यूडी को नहीं सौंपी गई। इस तरह का आरोप जनसत्ता जैसे बड़े बड़े जो अखबार हैं वो लगा रहे हैं। मैं आपको अभी वो जो पूरी खबर है वो मैं आगे दिखाऊंगा कि वजह क्या रही। तो दरअसल इन्होंने उनको चाबी देनी चाहिए थी पीडब्ल्यूडी को, इन्होंने चाबी दे दी आम आदमी पार्टी के नेताओं को। तो ऐसा लग रहा है कि जैसे ये दिल्ली का जो सरकारी बंगला था, जो मुख्यमंत्री आवास था, ये आम आदमी पार्टी की कोई निजी संपत्ति है क्या? लेकिन इसको वजह क्या रही? देखिए, जनसत्ता अखबार में इस, ये चीज निकली हुई है कि आखिर पीडब्ल्यूडी ने क्यों सील किया मुख्यमंत्री आतिशी का बंगला, दिल्ली के सीएम आवास को लेकर क्या है विवाद। इसमें लिखा हुआ है कि दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal six flag staff road स्थित बंगले में रहते थे। सीएम पद से इस्तीफा देने के बाद उन्होंने अपना यह बंगला छोड़ दिया है। आरोप है कि इसकी चाबी पीडब्ल्यूडी को नहीं सौंपी गई, यानी इसकी चाबी ही पीडब्ल्यूडी को नहीं सौंपी गई, चाबी किसी और को सौंप दी गई। और यही वजह है मित्रों कि ये जो पूरा का पूरा विवाद है ये बढ़ गया। आप देखिए, इनके पास पहले, ये आतिशी मरलेना के पास में पहले से ही एक बंगला था और वो जो बंगला था वो मथुरा रोड पर ए बी सत्रह नंबर पर उनका बंगला था। और इस पूरे के पूरे बंगले को लेकर, यानी एक अगर कोई व्यक्ति विधायक है तो उसके पास सिर्फ एक सरकारी बंगला हो सकता है। उनके पास पहले से एक सरकारी बंगला था, इसके बाद वो दूसरे सरकारी बंगले में जाके शिफ्ट हो गई। सबसे पहले तो उन्होंने यहाँ पे नियमों का उल्लंघन किया और इसीलिए जो राजनिवास है दिल्ली का, उन्होंने इस पर एक नोटिस भेजा और ये जो नोटिस भेजा है, ये नोटिस उन्होंने पीडब्ल्यूडी के दो अधिकारियों को भेजा है। ये जो अधिकारी हैं, कहा जा रहा है कि ये केजरीवाल और उनकी पार्टी के खास करीबी अधिकारी हैं और इन्होंने ही जो है मिली भगत करके ये सारा खेल रचाया।
अब इनको नोटिस दिया गया है, इनके ऊपर कार्रवाई हो सकती है, वो तो अलग की बात है। लेकिन इसमें हुआ क्या आखिर, क्या वजह रही कि अरविंद केजरीवाल जो है वो इस पूरे मामले में बहुत ज़्यादा डरे हुए थे? डरे क्यों हुए थे, उसकी वजह है। दरअसल देखिए, बात यहाँ पे बहुत सीधी सी है और बात यह है कि जो अरविंद केजरीवाल हैं उनको इस बात का बड़ा डर था कि अगर वो इस पूरे के पूरे जो मुख्यमंत्री आवास की जो चाबी है अगर वो पीडब्ल्यूडी को सौंपेंगे तो इससे फिर क्या होगा? इससे फिर ये होगा कि जो एक मीडिया है उसको मौका मिल जाएगा शीश महल के अंदर एंट्री करने का। शीश महल के अंदर अगर मीडिया घुसेगा तो मीडिया उस जो उनका वो शौचालय, खास शौचालय है जहां पे लोग दावा करते हैं, कहते हैं कि साहब वहां पे रोबोट ही सब साफ कर देता है, मतलब हाथ लगाना नहीं पड़ता, रोबोट होता है कोई, वो साफ कर देता है। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक अनुरोध है कि ये हमारा बारकोड है, आप हमारा वीडियो देखते हैं, आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो आप जरूर हमारा सपोर्ट भी कीजिए। एक ये नंबर है eight three seven six eight six two five eight five, इस पर गूगल पे भी है, फोन पे भी है, पेटीएम भी है, आप चाहें तो इस पर भी हमें सपोर्ट कर सकते हैं। इस पर व्हाट्सअप भी है, आप चाहें तो अपनी रसीद या रिसिप्ट इस पर आप व्हाट्सअप भी हमें कर सकते हैं। आप सोचिए कि इस तरह का जो उन्होंने आलीशान बंगला बनाया है, जो उन्होंने जनता के पैसे खर्च किए हैं कोरोना के समय में, जब जनता तड़प रही थी अस्पतालों में, उस समय उन्होंने जितना पैसा खर्च किया जनता का अपने आवास के ऊपर, तो आप सोचिए कि उस वक्त जो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की हालत क्या होगी जब मीडिया का कैमरा वहां पे पहुंच जाएगा और उनकी सारी शान शौकत दिखाई जाएगी, उससे उनके जो पूरे पूरे राजनीतिक करियर पे कितना बड़ा झटका लगेगा। इसीलिए उन्होंने बड़ी ही चतुराई से खेल किया। उन्होंने जो चाबी थी वो उन्होंने चाबी क्या की, एक किसी ऐसे व्यक्ति को दी जो कि आम आदमी पार्टी से जुड़ा व्यक्ति था, और उसी व्यक्ति को चाबी दे करके, चाबी देने के बाद उन्होंने अपनी इतिश्री कर ली। अब 4 अक्टूबर को उन्होंने चाबी दी और 4 अक्टूबर को चाबी वगैरह दे करके अपने बंगले की, वो जो है अशोक मित्तल जो कि राज्यसभा के सांसद हैं आम आदमी पार्टी के, उनको जो राज्यसभा का बंगला अलॉट हुआ था राज्यसभा से, सरकारी उनको जो बंगला अलॉट हुआ था राज्यसभा सदस्य होने के नाते, उस बंगले में जाकर के शिफ्ट हो गए अरविंद केजरीवाल। यानी शिफ्ट भी कहाँ हुए, कहते तो थे कि हम आम, आम आदमी पार्टी के नेता हैं, कहते थे कि हम आम आदमी हैं, पर उनको जब घर की जरूरत पड़ी तो वो जाकर के राज्यसभा सांसद के यहाँ जाके शिफ्ट हो गए, उसमें उनको किराया देना नहीं है कुछ भी, तो ऐसे जाके शिफ्ट हो गए। तो खैर ये भी इलीगल है, क्योंकि ऐसे तो अगर देखिए तो कोई भी सांसद जो है क्या अपना जो सरकारी आवास है क्या किसी को किराए पर दे सकता है क्या, या किसी को बोल सकता है कि तुम इसमें रह लो ऐसे ही? तो, तो इसमें सारी की सारी जो गलती है वो पूरी तरह से अरविंद केजरीवाल एंड फैमिली की है, अरविंद केजरीवाल एंड कंपनी की है। लेकिन इसके बाद भी जो आरोप हैं वो किस तरह से जो बीजेपी है या जो मोदी सरकार है, जो एलजी है, उन पर लगाए जा रहे हैं। मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि संजय सिंह जो कि आम आदमी पार्टी के सांसद हैं, वो किस तरह से खुद ही बता रहे हैं कि आतिशी का सामान जो है सड़क पर फेंक देगा। जरा सुनिए एक बार।
भारतीय लोकतंत्र के लिए ये बहुत अजीब बात है। महिला मुख्यमंत्री का सामान उसके सीएम हाउस से कल फिकवा दिया गया। ये कोई सामान्य घटना नहीं है कि एक महिला मुख्यमंत्री का सामान फिकवा दिया गया दिल्ली के एलजी के द्वारा। पीडब्ल्यूडी विभाग ने, सरकारी विभाग ने दिल्ली के मुख्यमंत्री आतिशी जी को रविवार को चाबी दे दिया था, तो किस अधिकार से दिल्ली के एलजी ने उनका सामान बाहर कराया?
जो भी सवाल उठा रहे हैं, सारे सवालों के जवाब हमने आपको दिए इस वीडियो में। लेकिन सबसे जो बड़ी बात है वो ये है मित्रों कि आम आदमी पार्टी कितनी बेशर्म होकर राजनीति करती है, गलती खुद करती है और ठीकरा दूसरों पर फोड़ देती है। तो यही उसकी असलियत है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं, तो आपकी इस पर क्या विचार है, आप भी अपने विचार इस पर जरूर रखिएगा। नमस्कार, धन्यवाद। हमारा बारकोड है, आप हमारा वीडियो देखते हैं, आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो आप जरूर हमारा सपोर्ट भी कीजिए। एक ये नंबर है eight three seven six eight six two five eight five, इस पर गूगल पे भी है, फोन पे भी है, पेटीएम भी है। आप चाहें तो इस पर भी हमें सपोर्ट कर सकते हैं। इस पर व्हाट्सअप भी है, आप चाहें तो अपनी रसीद या रिसिप्ट इस पर आप व्हाट्सअप भी हमें कर सकते हैं।